Welcome to DU की पढ़ाई सब्सक्राइबर्स। तो आज यार इस लेक्चर में हम Chapter 2 कंप्लीट करने वाले हैं, Ethics and Values in Ancient Indian Traditions का। ये हमारा वैल्यू एडिशन कोर्स का पार्ट है। तो Chapter 2 है हमारा State, Society and Dharma, यानी राज्य, समाज और धर्म, इनके ऊपर हमें विस्तार से चर्चा करनी है और डिटेल में सारी चीज़ें हम पढ़ रहे होंगे। तो अगर आप इस स्टडी मटेरियल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो पीडीएफ के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। You can also join DU की पढ़ाई Telegram Channel, आपको वहां पे भी लेक्चर्स एंड नोट्स देखने को मिल रहे होंगे। You can follow us on Instagram and you can also get the link of the playlist on the PDF page as well as in description. तो सबसे पहले Syllabus की चर्चा करें यार, तो हमें State, Society and Dharma के अंदर सबसे पहले Kingship and Society के बारे में पढ़ना है, जिसमें धर्म और नीति और दंड, यानी धर्म क्या होता है, धर्म से कैसे शासन किया जाता था हमारे एंशिएंट Society में, नीति क्या होती थी, दंड क्या होता था यानी सज़ा कैसे दी जाती थी, समाज कैसे होता था और Kingship यानी राजसत्ता कैसे चलती थी। इसके बारे में पहले सेक्शन में हमें पढ़ना है। सेकेंड सेक्शन के अंदर हमें राष्ट्र के बारे में चर्चा करनी है, यानी राष्ट्र क्या होता है, संस्कार क्या होते थे, and the making of socio-cultural milieu, यानी, अ, सामाजिक और सांस्कृतिक परिवेश आपस में जो Society एंड कल्चर कैसे, अ, आपस में एक परिवेश का निर्माण करते हैं, इसके बारे में हमें इस चैप्टर में पढ़ना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो एक छोटा सा ओवरव्यू देखेंगे सबसे पहले चैप्टर का। तो State क्या होता है, प-, उससे पहले State, Society and Dharma, ये तीनों ही चीज़ें कॉर्नर स्टोन हैं एंशिएंट Indian Traditions की, यानी प्राचीन भारतीय परंपराओं की एक आधारशिला है, एक इम्पॉर्टेंट पिलर है। Providing a holistic framework for governance, social order and ethical conduct. और धर्म और Society और State से ही हमारी गवर्नेंस चलती थी, एक सोशल ऑर्डर मेंटेन रहता था और एथिकल कंडक्ट भी मेंटेन रहता था। तो इस चैप्टर में हमारे सिविलाइजेशन में जो ये तीनों एलिमेंट्स हैं, इन्हीं तीनों एलिमेंट्स के बारे में हमें पढ़ना है। तो पहले देखते हैं कि State क्या होता है।
State की डेफिनेशन क्या होती है, State किसे बोलते थे? So in ancient India the state was not just a political entity. तो State का मतलब सिर्फ एक पॉलिटिकल एंटिटी ही नहीं था, यानी एक राजनीतिक इकाई ही नहीं थी, but an embodiment of authority responsible for maintaining law, order and justice. यानी एक ऐसी व्यवस्था थी जो कि लॉ, ऑर्डर और जस्टिस, यानी समाज को, न्याय को, कानून को, इन सभी को मेंटेन करने की जो अथॉरिटी होती थी उसको State बोलते थे, राज्य। रूलर ऑफन अ किंग और एम्परर, यानी जो राजा होता था, जो रूलर होता था, शासक होता था, उसको अक्सर सम्राट कहा जाता था। और ये राज्य के कल्याण के लिए, State के वेलफेयर के लिए एक कस्टोडियन हुआ करता था, उसका जिम्मेदार हुआ करता था, उसका संरक्षक माना जाता था। ठीक है, सभी की प्रॉस्पेरिटी, सभी की वेलबींग, State का वेलफेयर, इन सभी के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन होता था? King. The legitimacy of the state authority rested on the concept of Dharma. और जो State चलाता था वो धर्म के कॉन्सेप्ट से चलाता था, यानी या राज्य के जितने भी अधिकार होते थे और जो राजा होता था वो धर्म से शासन करता था और लोगों का भला करता था। ठीक है, लोगों की भलाई, समाज की भलाई, इन सभी की बातों का ध्यान रखा जाता था। इसी को हम बोलते हैं State. नेक्स्ट Society, यानी समाज क्या होता है। Society in ancient India was characterized by its diversity with people belonging to different caste communities and religions. Society basically समाज वो को बोलते हैं, एक यानी कि एक ऐसा एक ऐसा एरिया जहाँ पे डाइवर्स कल्चर के लोग, अलग-अलग कास्ट के लोग, कम्युनिटी, कम्युनिटी के लोग और अलग-अलग जाति, समुदाय और क्षेत्रों के लोग एक जगह एक साथ मिल करके रहते हों, उसी को हम बोलते हैं समाज। तो प्राचीन भारतीय में समाज की ये परिभाषा थी। Despite these diversities there was a strong sense of interconnectedness. और इन डाइवर्सिटीज़, इन विविधताओं के बावजूद भी आपस में इंटरकनेक्टेडनेस का जो सेंस है वो बना रहता था, यानी परस्पर आपस में जुड़ाव का जो सेंस है, इंटरडिपेंडेंस का जो सेंस है, आपस में जो निर्भर निर्भरता की भावना है वो बनी रहती थी Society में। Dharma played a crucial role in defining societal roles and duties, ensuring harmony and balance within the community. और धर्म की Society में एक महत्वपूर्ण भूमिका रहती थी। सभी समुदाय के बीच में, Society के बीच में सद्भाव बनाए रखना और संतुलन को सुनिश्चित करना, सभी को बैलेंस में रखना, इसकी एक इंपॉर्टेंट भूमिका मानी जाती थी धर्म की Society में। ठीक है, अब धर्म क्या होता है? Dharma the central theme of this chapter, जो कि इस चैप्टर का एक केंद्रीय विषय है, सेंट्रल थीम है, is a complex and multi-layer, multi-layered concept in ancient Indian tradition. At its core, Dharma encompasses righteousness, moral duty and ethical conduct. धर्म का मतलब है कि आ, अपने जो नैतिक कर्तव्य हैं, नैतिक आचरण है, यानी righteousness, moral duty, ethical conduct, इन सभी का ध्यान में रखते हुए जो कार्य किए जाएं वही धर्म है। ये सारी चीज़ें धर्म के अंदर शामिल है। जो प्राचीन भारतीय परंपराएं रही हैं उसमें धर्म का एक इम्पॉर्टेंट योगदान रहा है और रिलीजियस जो रिचुअल्स रहे हैं उनसे आगे बढ़ कर के, धार्मिक अनुष्ठानों से आगे बढ़ कर के सभी एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ की खोज करना, extends to all the aspects of life, guiding individuals in their personal and societal interactions. और जीवन के जो सभी पहलू हैं उन सभी तक फैला हुआ है धर्म। सामाजिक बंधन या फिर जो व्यक्तिगत आपस में रिश्ते होते हैं, सोशल इंटरेक्शन हो गया, पर्सनल इंटरेक्शन हो गया, इंडिविजुअल लेवल से लेकर के सोशल लेवल तक सभी की जगहों पर राइटियसनेस का पाथ, मोरल ड्यूटी और एथिकल कंडक्ट को फॉलो करना ही धर्म कहलाता है। ठीक है, तो अब हम आगे देखते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ धर्म, यानी धर्म के बारे में डिटेल में आगे हम देखते हैं कि धर्म का क्या कॉन्सेप्ट है, कैसे धर्म से शासन होता है और राजा को किन किन धर्मों का पालन करना होता है। यार धर्म डजेंट मीन्स हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई। धर्म मतलब एक, एक मोरल कोड ऑफ कंडक्ट, ठीक है, एक ऑर्डर जिससे शासन किया जाता था। In the ancient Indian context, Dharma is a multifaceted concept that encompasses moral, social, and cosmic order. It refers to the righteous path, the moral duty, and ethical code that individuals are expected to follow in their life. यानी जो मैंने भी आपको बताया कि एक ऐसी व्यवस्था है धर्म जिसमें धार्मिक मार्ग पे चल करके व्यक्ति अपने नैतिक कर्तव्यों को, यानी मोरल ड्यूटी और एथिकल कोड ऑफ कंडक्ट, नैतिक संहिता, इन सभी चीज़ों का पालन करके, पालन करने की अपेक्षा की जाती है धर्म के अंदर। और धर्म आ, सिर्फ रिचुअल्स से ही संबंधित ना होकर के सभी एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ को डिटेल में जा कर के स्टडी करता है। पर्सनल कंडक्ट की बात हो, फैमिली रिलेशनशिप्स की बात हो या फिर सोसाइटल इंटरेक्शंस की बात हो, सभी पहलुओं को नियंत्रित करने का काम धर्म से होता है। ठीक है, next is the Vedic text lay the foundation of the concept of Dharma with the Rig Veda and other scriptures emphasizing the importance of right conduct and ethical behavior. यानी जो वैदिक टेक्स्ट हैं इसमें भी हमारे धर्म में धर्म की बात की गई है। धर्म की नींव जो है वो वैदिक ग्रंथों में ही रखी गई है और ये सभी जो ग्रंथ हैं ये सभी मोरल और राइटियसनेस के जो काम है उसी को ही एम्फसाइज करते हैं, उस पर ही जोर देते हैं। उसके आगे फिर जब उपनिषद्स आए, जैसे मैं हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था, तो उपनिषद्स में भी फिलोसॉफिकल एस्पेक्ट ऑफ धर्मा को और ज़्यादा एक्सप्लोर किया गया और आत्मा और ब्रह्म के बारे में और ज़्यादा बातें विस्तार में दार्शनिक रूप में लिखी गई। Next is sources of dharma, यानी धर्म के क्या क्या स्रोत हैं। So the concept of dharma find its root in various sacred text and literary works of ancient India. बहुत सारे में बुक्स में, टेक्स्ट में जो लिटरेरी वर्क्स हैं वहाँ से हमें धर्म के सोर्सेज मिलते हैं। तो सबसे पहला जो इंडिया के अंदर, हमारा एंशिएंट इंडिया के अंदर इम्पॉर्टेंट टेक्स्ट है वो है Vedas. The Vedas, which are among the oldest religious text in the world, provide essential insights into the dharma. तो वेदों में भी धर्म के बारे में बहुत महत्वपूर्ण बातें लिखी गई हैं और ये सबसे पुराने ग्रंथ माने जाते हैं। They consist of hymns, rituals and ethical teachings that shape the moral fabric of the society. और इसमें भजन, अनुष्ठान और बहुत बहुत सारी नैतिक शिक्षाएं वेदों के अंदर शामिल है, ठीक है। उसके बाद है हमारा second source Ramayana and Mahabharata, जो हमारे भारत के महाकाव्य में से एक है। जो महान धर्म ग्रंथ हैं हमारे, वो इम्पॉर्टेंट जिसमें सबसे ज़्यादा है वो Ramayana and Mahabharata. So the epics such as Ramayana and Mahabharata are rich repositories of moral dilemmas, ethical choices and application of dharma in complex situations. यानी इन जो हमारे महाकाव्य हैं रामायण और महाभारत, इसमें भी धर्म के प्रयोग के बारे में बहुत ही विस्तार से चर्चा की गई है और इसमें भी हमें ये सीखने को मिलता है कि जटिल परिस्थितियों में, कठिन परिस्थितियों में कैसे हमें डील करना होता है, कैसे हमें अपने जो मोरल डायलेमाज हैं, एथिकल चॉइसेस हैं, इन सभी को रखना होता है। जैसे कि भगवान राम को हम एग्जाम्पल के रूप में देखते हैं तो वो एक ideal son, ideal prince, ideal husband के रूप में हमें दिखते हैं, है ना। Lord Rama's adherence to his dharma as a prince, son and husband becomes a moral compass for individuals seeking guidance in their lives, है ना। इस प्रकार से जैसे भगवान राम ने धर्म का पालन किया एक बेटे के रूप में, एक राजा के रूप में और एक हस्बैंड के रूप में, तो ये, ये धर्म से ही हमें सीखने को मिलता है, ऐसा हमें रामायण से सीख मिलती है, है ना। इसी, इसी प्रकार से महाभारत के अंदर कृष्ण और अर्जुन का जो संवाद है, जो गीता के प्रवचन है, वहाँ से भी हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है धर्म के बारे में।
Next is additionally the Smritis which are ancient legal text provide specific guidelines for social conduct and governance. और जो पुरानी हमारी स्मृतियाँ हैं, जैसे मनुस्मृति हो गई, अर्थशास्त्र हो गया, इन सभी के अंदर भी बहुत इंपॉर्टेंट और नोटेबल एग्जाम्पल्स एलेबोरेट किए गए हैं, जिससे हमें धर्म के बारे में सीखने को मिलता है। और इसमें भी ये सारी चीज़ें लिखी गई हैं कि इंडिविजुअल की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होनी चाहिए, रूलर्स की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होनी चाहिए, धर्म को, धर्म की रक्षा के लिए, धर्म को बनाए रखने के लिए, राज्य में धर्म चलाने, धर्म से शासन करने के लिए रूलर्स की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें मनुस्मृति और अर्थशास्त्र जैसे टेक्स्ट से हमें मिलती हैं। तो ये सारे थे हमारे सोर्सेज ऑफ द धर्मा। ठीक है, next is role of kingship in upholding the dharma, यानी धर्म का जो, धर्म को जो पालन किया जाता है वो उसमें राजा की क्या भूमिका होती है। Role of kingship in upholding dharma, यानी धर्म को पालन करने में राजा की भूमिका और जो उनके राजा के सहयोगी होते हैं, मंत्री होते हैं, इन सब की कितनी इंपॉर्टेंट भूमिका होती है। So kingship in ancient India was not merely a position of power. तो प्राचीन भारतीय समाज में राजा होना यानी राजा सत्ता होना वो सिर्फ एक जिम्मेदारी ही नहीं थी, पावर की पोजीशन ही नहीं थी, but also a responsibility to uphold dharma, बल्कि धर्म को बनाए रखने के लिए भी एक बहुत बड़ी अहम जिम्मेदारी होती थी पावर में रहना। The king was expected to govern with wisdom, fairness and justice. और जो राजा होता था उससे अपेक्षा की जाती थी कि वो बुद्धि से, अपनी बुद्धि से, विवेक से, निष्पक्षता से और न्याय के साथ शासन करेगा। Govern with wisdom, fairness and justice. He had the duty to protect his subjects, maintain law and order, ensure the welfare of the kingdom. और जो राजा का काम होता था वो क्या होता था? टू, पहला काम क्या होता था? To protect his subjects. Here subject means प्रजा, ठीक है, अपनी प्रजा को, प्रजा की रक्षा करना, लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना और ensure the welfare of the kingdom, और जो साम्राज्य है उसके वेलफेयर को, उसके कल्याण को सुनिश्चित करना, ये सारे राजा के काम होते थे। So the king's action were guided by Neeti. और जो राजा के काम होते थे वो कैसे गाइडेड होते थे, वो राजा काम कैसे करता था? नीति के जरिए, which refers to the principle of governance and administration. और नीति क्या होती थी? शासन और प्रशासन चलाने के जो सिद्धांत होते थे वही नीति होती थी। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा नीति। इसी के ऊपर आगे हमें डिटेल में पढ़ना है कि कैसे नीति के थ्रू और धर्म का सहारा लेकर के एक राजा को शासन करना होता था।
तो नीति क्या होती है? Neeti is a crucial aspect of Indian governance, emphasizing the moral and ethical principles that the ruler should adhere to while governing their kingdoms. यानी नीति भारतीय शासन में एक महत्वपूर्ण पहलू है, जो जो कि हमें ये सारी चीज़ें बताता था कि रूलर्स को किन किन बातों का ध्यान रखना होता है किन किन प्रिंसिपल्स का ध्यान रखना होता है और क्या क्या चीज़ें फॉलो करनी चाहिए एक रूलर को अपना शासन और प्रशासन चलाते वक्त, राज्य करते वक्त, जिन सभी बातों का ध्यान रखा जाता है गवर्नेंस के दौरान, वही उसी को हम नीति बोलते थे। It stresses the importance of just rule and benevolent leadership. A righteous king is one who acts in best interest of his subject, ensuring their welfare, so safety and prosperity. और एक अच्छा किंग, एक सर्वोत्तम राजा, एक धर्मी राजा वही होता था जो कि जनता के हित के लिए, अपनी जो प्रजा है उसकी हित के लिए कार्य करता था, उनके वेलफेयर के लिए काम करता था, उनकी safety and security and prosperity के लिए काम करता था, वही एक राइटियस किंग कहलाता था। ठीक है, तो किंग नीति के रूप में, नीति और किंग के रूप में एक लीडर होने का भी उसे एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करना होता था, क्योंकि राज्य को गाइडेंस एक राजा के थ्रू ही मिलती थी, है ना। So leadership guided by Neeti involves making decision based on wise counsel and consideration of the consequences of the people. तो जो राजा होते थे, जो लीडर होता था, वो नीति के थ्रू जब गाइड, नीति के गाइडेंस के अनुसार जब डिसीजंस लेता था, तो उसको पीपल्स की जो भावनाएँ हैं या फिर जो और भी लोगों की राय है, उन सभी को ध्यान में रखना होता था, सभी लोगों की सलाह लेकर के निर्णय लेना होता था और फिर एक अंतिम परिणाम पर विचार करना होता था। It also includes showing compassion and empathy towards the less fortunate and marginalized section of the society. और नीति ये भी कहती थी कि राजा को जो भी लेस फॉर्चुनेट पीपल हैं, यानी जो पिछड़े वर्ग के लोग हैं, marginalized sections of the people हैं, बैकवर्ड पीपल्स हैं, इनके इनके लिए राजा में करुणा की भावना होनी चाहिए और सहानुभूति होनी चाहिए, यानी कंपैशन एंड एम्पैथी होनी चाहिए towards the less fortunate and marginalized section of the society. Leaders who follow Niti are respected and beloved by their subjects, fostering a harmonious and stable society. यानी वो लीडर्स जो नीति के नीति को फॉलो करते थे, नीति के अनुसार शासन करते थे, वो एक रिस्पेक्टेड लीडर्स होते थे और उनकी प्रजा उनको बहुत ही प्यार करती थी।
और ऐसे ऐसे जो नीति से चलते थे जो राजा, वो फिर एक स्थिर समाज को भी बढ़ावा देते थे। Wisdom and virtues form a bedrock of a leader's character in the context of Neeti. और नीति से चलना राजा के गुण और बुद्धि को भी संदर्भित करता है, यानी उनका चरित्र कैसा है, राजा नीति का पालन करता है कि नहीं करता है, इससे उसके चरित्र के बारे में भी पता लगता था। Ancient Indian texts highlight the importance of wisdom gained through learning, experience and introspection. और जो प्राचीन भारतीय ग्रंथ थे वो आ, सीखने के, अनुभवों के, इन सभी माध्यम से जो प्राप्त ज्ञान होता था उसके महत्व पर प्रकाश डालते थे। A wise leader possesses the ability to discern between right and wrong and to make just decision that benefit the greater good. और जो प्राचीन भारतीय परंपराएं थी उसमें एक अच्छा लीडर कौन होता था? जिसके जिसके पास इतनी क्षमता होती थी कि वो सही और गलत में डिसीज़न ले सके, उचित निर्णय ले सके, है ना, सही और गलत के बीच में अंतर कर सके। And to make just decision यानी उचित निर्णय लेने की क्षमता हो, जिसकी वजह से सबका एक व्यापक लाभ हो सके, वही एक अच्छा लीडर माना जाता था। Virtues like honesty, integrity, humility and compassion. Virtues like honesty, integrity, humility and compassion are considered indispensable qualities of a great leader. और एक एक महान लीडर की, एक महान नेता की जो इम्पॉर्टेंट क्वालिटीज़ होती थी वो क्या होती थी? Honesty, integrity, humility and compassion. ईमानदारी, सत्यनिष्ठा, विनम्रता और करुणा, ये एक महत्वपूर्ण गुण होते थे महान नेता के। Such virtues inspire trust and loyalty among subjects. और जिनके पास ये गुण होते थे, जिन लीडर्स के पास, जिन राजाओं के पास, तो उनका जनता पे विश्वास भी होता था, जनता उन पे विश्वास भी करती थी और लॉयल भी होती थी जनता उनके प्रति। जो प्रजा थी वो लॉयल भी होती थी। Creating a strong bond between the ruler and the people. और इस तरीके से रूलर्स और पीपल्स के बीच में स्ट्रॉन्ग बॉन्ड भी बना रहता था। अब एग्जाम्पल की बात करें जो हमारे वर्चुअस लीडर्स रहे हैं, जो हमारे महान सम्राट रहे हैं, अच्छे नेता रहे हैं, उसमें पहला एग्जाम्पल आता है किंग हर्षा का, फिर एम्परर अशोका। इन सभी ने रोल मॉडल्स के रूप में शासन किया और नीति के अनुसार शासन किया, धर्म के अनुसार शासन किया, सभी चीज़ों का पालन किया, इसीलिए ये रोल मॉडल्स के रूप में माने जाते हैं, ठीक है, एंशिएंट इंडियंस ट्रेडिशंस के अंदर।
तो ये था हमारा पूरा नीति का कॉन्सेप्ट कि नीति क्या होती है और नीति के अनुसार कैसे एक लीडर को शासन करना होता है, एक लीडर की क्या क्या क्वालिटीज़ होती थी। नेक्स्ट है हमारा कॉन्सेप्ट ऑफ दंड, यानी पिटाई। पिटाई नहीं, पिटाई नहीं समझना है, दंड एक प्रकार से पनिशमेंट होती थी एंशिएंट Indian Traditions में। सो दंड in the ancient Indian concept uh, represents the administration of justice and the concept of punishment for maintaining social order. यानी समाज में सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखने के लिए, मेंटेन करने के लिए जो पनिशमेंट का सिस्टम था, जो पनिशमेंट और दंड की जो व्यवस्था थी, उसी को हम बोलते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ दंड, है ना। It is a vital aspect of governance, ensuring that society functions smoothly and that individuals are held accountable for their action. और ये एक महत्वपूर्ण पहलू होता था शासन के अंदर, ताकि समाज जो है वो सुचारू रूप से कार्य कर सके और कोई व्यक्ति जो है वो उल्टे सीधे काम ना करे, चोरी चकारी, मर्डर या जो भी कार्य होते थे वो पहले, है ना, इन सभी के लिए पनिशमेंट का सिस्टम हो, इसलिए दंड का प्रावधान जो है प्राचीन भारतीय समाज में ज़रूरी था। Danda is rooted in the principle of fairness and proportionality, where the punishment is commensurate with the offense committed. यानी जो दंड दिया जाता था वो निष्पक्षता से दिया जाता था, है ना, और जो, जो भी अपराध होते थे, जो भी ऑफेंस कमिट किए जाते थे, उसके अनुसार पनिशमेंट मिलती थी। Where the punishment is commensurate with the offence committed, जो भी सज़ा या अपराध होता था उसके अनुरूप सज़ा दी जाती थी। The king और ruler as the upholder of dharma wields the power to impose danda. और दंड देने का अधिकार किसके पास होता था? या राजा के पास या शासक के पास, जो धर्म के संरक्षक के रूप में होते थे, उनको दंड देने की शक्तियाँ होती थी। However, it is essential to use this power judiciously, avoiding abuse and tyranny. और राजा को इस बात का भी ध्यान रखना होता था कि सभी लोग इस बात से एग्री करें, अपने विवेक से अपनी जो शक्तियाँ थी वो अपने विवेकपूर्ण ढंग से इस्तेमाल करें। ये जो शक्तियाँ उसको प्राप्त थीं सबको दंडित करने की, उनका दुरुपयोग ना करे, अत्याचार ना करे किसी के ऊपर।
ऐसा एसेंशियल सिस्टम होता था। The goal of administering Danda was not retribution but to reform and the protection of the innocent. और जो दंड का सिस्टम था, दंड का प्रावधान था, पनिशमेंट देने का जो सिस्टम था, उसका मोटिव ये नहीं था कि प्रतिशोध लेना है, बदला लेना है। बदला लेने का जो बिलीफ है, ये गोल नहीं होता था पनिशमेंट का, बल्कि ऐसा माना जाता था कि लोगों में इससे सुधार होगा और इस, ये जो सिस्टम है पनिशमेंट का, इस सिस्टम से लोगों की सुरक्षा भी, लोगों को प्रोटेक्शन भी, इनोसेंट पीपल्स की प्रोटेक्शन भी मेंटेन रहेगी, है ना। तो ये सिस्टम था दंड का। एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ दंड, यानी प्रशासन कैसे दंड को चलाता था, कैसे पनिशमेंट दी जाती थी। तो so to ensure the impartial administration of Danda, ancient Indian societies established a robust judicial system. तो दंड देने के लिए, पनिशमेंट के लिए प्राचीन भारतीय समाज में हमारे यहाँ एक मजबूत न्यायिक व्यवस्था थी, यानी जुडिशियल सिस्टम था जिसके थ्रू पनिशमेंट्स दी जाती थी। The king would appoint wise and knowledgeable judges who would interpret dharma and dispense justice accordingly. और जो राजा होता था वो नॉलेजेबल और वाइज पीपल्स को चुन करके, बुद्धिमान लोगों को चुन करके न्यायाधीश नियुक्त करता था, जजेस बनाता था। और फिर ये जजेस धर्म के अनुसार, जो धर्म और नीति के अनुसार न्याय करते थे, फिर उसी अनुसार, धर्म के अनुसार सजाएं दी जाती थी। The accused has the right to defend themselves and witness were called upon to testify. और जो एक्यूज्ड होते थे, जिन पे आरोप होते थे, उनको अपना बचाव करने का अधिकार होता था, अपने आप को डिफेंड कर सकते थे। और विटनेसेस विटनेसेस को भी बुलाया जाता था और जो गवाही देने वाले लोग होते थे, ये सारी सिस्टम भी हमारे एंशिएंट Indian Traditions में थी। The process of adjudication involved careful consideration of the circumstances and intent behind the actions of the accused. और जो निर्णय लेने की प्रक्रिया थी उसमें सभी चीज़ों की पूरी तरीके से जांच परख करके तभी दंडित किया जाता था, है ना। जो जो भी क्राइम कमिट किया जाता था या जो भी जिस भी सरकमस्टांसेस में जो भी एक्यूज्ड काम करता था जिसकी वजह से उसे दंडित किया जाना है, उसके पीछे की उसकी जो मंशा होती थी उस पर भी ध्यान दिया जाता था कि ऐसा इसने क्यों किया है, है ना, ताकि किसी गलत इंसान को सज़ा न मिल जाए, इसलिए सावधानी पूर्वक सब विचार किए जाते थे।
So this approach ensured that the punishment was fair and just and innocent individuals were not wrongly penalized. यानी इससे ये बात सुनिश्चित रहती थी कि जो सज़ा है वो निष्पक्ष रूप से और उचित सज़ा दी जाएगी और जो निर्दोष व्यक्ति हैं उनको गलत तरीके से दंडित नहीं किया जाएगा। Furthermore, the idea of prayashchit penance provided an opportunity for defenders to repent and reform, thus reinforcing the rehabilitative, rehabilitative aspect of Danda. और दंड देने के अलावा प्रायश्चित करने की भी व्यवस्था थी हमारे यहाँ पे, यानी पश्चाताप जिसको बोलते हैं, सुधार करने के, सुधार करने का अवसर भी दिया जाता था। दंड अगर जो व्यक्ति है वो अपने आप में सुधार लाता है और फिर कोई क्राइम नहीं कमिट करता है तो उसे प्रायश्चित करने को भी प्रायश्चित करने का भी ऑप्शन दिया जाता था। तो इस प्रकार से जो हमारी पूरी जुडिशियल सिस्टम थी उसको एक मजबूत, मजबूती से बनाया गया था। ठीक है, नेक्स्ट is राष्ट्र यानी नेशन। हम राष्ट्र किसे बोलते थे? प्राचीन भारतीय धारणाएँ जो रही हैं, हमारी परंपराएँ रही हैं, उसमें राष्ट्र का क्या तात्पर्य होता था। So in ancient Indian tradition Rashtra refer to the collective identity of a nation. यानी एंशिएंट इंडिया में जो राष्ट्र शब्द है आज के डेट में जिसे हम नेशन बोलते हैं, वो एक तरीके से कलेक्टिव आइडेंटिटी होता था। कलेक्टिव आइडेंटिटी के रूप में हम बोलते थे राष्ट्र, यानी सामूहिक पहचान होती थी जिसके अंदर सिर्फ जियोग्राफिकल बाउंड्रीज ही नहीं आती थी कि यहाँ से यहाँ तक जो एरिया है वो हमारा राष्ट्र है, ऐसा नहीं है, बल्कि उसके अंदर हमारे जो कल्चर्स होते थे, हमारे वैल्यूज़, हमारे एस्पिरेशंस ऑफ द पीपल, जो हमारी संस्कृति होती थी, हमारी आकांक्षाएँ, हमारे मूल्य, इन सभी चीज़ों को मिला करके और साथ-साथ में जो हमारी ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज़ हैं, इन सभी चीज़ों को मिला करके जो हमारी एक कलेक्टिव आइडेंटिटी क्रिएट होती थी, जो हमारी एक सामूहिक पहचान बनती थी, उसको हम बोलते थे नेशन यानी राष्ट्र। सो Rashtra emphasized the unity and well-being of the society as a whole, transcending individual interest. और राष्ट्र का अर्थ था कि आ, अपने हितों से ऊपर उठ के इंडिविजुअल इंटरेस्ट यानी व्यक्तिगत हितों से ऊपर उठ करके जो पूरी Society है हमारी, एक समाज जो है हमारा, वह समाज में एकता और Unity and wellbeing of the society और समाज में एकता और भलाई पर जोर दिया जाता था राष्ट्र के अंदर। So the concept of Rashtra played a significant role in shaping the socio cultural fabric of ancient Indian civilization. और जो राष्ट्र की भावना थी ये हमारे प्राचीन भारतीय समाज में सामाजिक व्यवस्था और सांस्कृतिक सांस्कृतिक व्यवस्था दोनों को ही आपस में जोड़ने का काम करती थी, एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती थी, है ना, जो राष्ट्र की भावना है। It extended beyond political boundaries and was characterized by a sense of brotherhood and mutual respect among diverse communities. और पॉलिटिकल बाउंड्रीज से ऊपर उठ करके राजनैतिक सीमाएँ जो होती थी उससे आगे जा कर के जो विभिन्न समुदाय होते थे, जो अलग-अलग डाइवर्स कम्युनिटीज़ होती थी, उन सभी के बीच ब्रदरहुड की फीलिंग और म्यूचुअल रिस्पेक्ट की फीलिंग, जो सम्मान की भावना होती थी, इस, इसको एक कलेक्टिव सेंस प्रोवाइड करने का काम जो है वो राष्ट्र से हमें मिलता था। The rulers and leaders of ancient India saw themselves as the custodians of this cultural ethos, responsible for preserving and nurturing the socio-cultural milieu of the Rashtra. यानी जो हमारे रूलर्स एंड लीडर्स होते थे एंशिएंट इंडिया में, वो अपने आप को ये जो हमारी संस्कृति है, ये हमारे जो समाज है, इसके संरक्षक के रूप में अपने आप को देखते थे और ख़ुद को, समाज को और संस्कृति को प्रिजर्व करने के लिए रिस्पॉन्सिबल मानते थे, है ना। जो रूलर्स होते थे वो अल्टीमेटली सामाजिक व्यवस्था और जो सांस्कृतिक व्यवस्था है हमारी, जो सोशल और सोशियो एंड कल्चरल व्यवस्था है हमारी, उसको संरक्षण करने के लिए कौन जिम्मेदार मानते थे अपने आप को? जो शासक हैं हमारे, जो रूलर्स हैं हमारे, ठीक है। और इससे फिर हमें हमें आपस में एक राष्ट्र की भावना, आपस में भाईचारे की भावना मजबूत होती थी। Role of the king in Rashtra, और राष्ट्र में किंग का क्या रोल होता था, राजा का क्या स्थान होता था, क्या भूमिका होती थी राष्ट्र में, इसको हम देखते हैं। So the first point is the king as the head of the state and society. तो राजा राज्य का मुखिया होता था, समाज का मुखिया होता था और राष्ट्र को एक शेप देता था, एक भूमिका, महत्वपूर्ण भूमिका देता, हाँ, महत्वपूर्ण भूमिका निभाता था राष्ट्र को आकार देने में।
और जो राजा की ड्यूटी होती थी वो गवर्नेंस और एडमिनिस्ट्रेशन से आगे जा कर के एक गार्जियन के रूप में भी थी, जो कि राजा को कल्चरल और एथिकल वैल्यूज़ का गार्जियन भी माना जाता था। और राजा जो है वो अपने प्रजा के वेलफेयर के लिए काम करता था और धर्म की भी रक्षा करता था, preservation of dharma. So these were the king's primary responsibilities. Ancient Indian text में ये बातें भी कही जाती हैं कि किंग को एक अपने एग्जाम्पल के रूप में लीड करना चाहिए, अपने, अपना एक उदाहरण के रूप में अपने आप को विनम्रता से और सही जो रास्ता है लाइफ का, लिविंग का और मानवता का, उसको फॉलो करके अपने आप को एक उदाहरण के रूप में प्रस्तुत करना चाहिए, है ना। The king should lead by example, living a life of righteousness and humility. By embodying the virtues and ideals of Dharma, the king inspired his subjects to follow suit, creating a society that thrived on moral principles and mutual respect. यानी राजा को खुद तो पालन करना ही चाहिए, इन सभी गुणों और आदर्शों को अपना कर, राइटियसनेस के जो पाथ है वो अपना करके खुद भी फॉलो करना चाहिए और अपनी प्रजा को भी इसको पालन करने के लिए धर्म का जो पाथ है वो पालन करने के लिए प्रेरित करना चाहिए, है ना। जिसकी वजह से एक ऐसे समाज का निर्माण होगा जहाँ पे जो नैतिक सिद्धांत हैं हमारे, मोरल वैल्यूज़ हैं, मोरल प्रिंसिपल्स हैं और जो म्यूचुअल रिस्पेक्ट है, ये सारी चीज़ें फिर आपस में क्रिएट होंगी और एक हमारा राष्ट्रीय भावना हमारे अंदर आएगी। तो ये था हमारा राष्ट्र का concept, that was a collective identity. Next is Sanskar. अब संस्कार क्या होते हैं? So sanskar refers to the cultural values, rituals and ceremonies that were integral to the ancient Indian traditions. यानी ये वो हमारे सांस्कृतिक मूल्य हैं, अनुष्ठान हैं और जो हमारे सेरेमनीज़ होती थी, रिलीजियस सेरेमनीज़, जो समारोह होते थे, उन सभी को हम क्या बोलते हैं? संस्कार बोलते हैं। Sanskar played a crucial role in shaping an individual's character, moral values and sense of identity. और जो हमारी एक पहचान है और नैतिक मूल्यों की पहचान की भावना है, वो हमें अपने संस्कारों की वजह से ही मिलती है ना। जो हमें हमारे पूर्वजों ने संस्कार दिए हैं, जो हम संस्कार हमारे साथ हुए हैं और कैसे फिर हमें उन संस्कारों को आगे प्रमोट करना है, वही सारी चीज़ें इसके अंदर आती हैं। These rituals and ceremonies were sense of transformative experience that instilled virtues and prepared individuals for their roles in society. और समाज में हमें इन संस्कारों को अपना करके अपना रोल प्ले करना होता है।
और संस्कार emphasized the importance of upholding ethical and moral values in personal and social life. यानी इंडिविजुअल और सोशल लाइफ में, पर्सनल एंड सोशल लाइफ में इन संस्कारों की एक महत्वपूर्ण भूमिका होती है, जिसके महत्व को हमें समझना चाहिए और हमें अपने संस्कारों को आगे अपनी जनरेशन्स को ट्रांसफॉर्म ट्रांसफ़र करते रहना चाहिए, है ना। सो फ्रॉम गर्भाधान conception to Antyeshti funeral rites, each sanskar ritual serves a distinct purpose in the individual's life. तो गर्भाधान संस्कार से लेकर के अंतिम संस्कार तक, अंत्येष्टि मतलब अंतिम संस्कार जो है, तेरह संस्कार जो होते हैं मनुष्य के लाइफ में, सबका अपना अपना रिचुअल है, सब अपने अपना अपना पर्पस है, सबका एक अलग पर्पस है इंडिविजुअल के लाइफ में। Each sanskar has a distinct purpose in individual's life and they are designed to invoke blessings, instill moral virtues and foster a sense of identity and cultural belongingness. और ये जो सभी संस्कार हैं, ये संस्कार किस लिए स्थापित किए गए हैं? ताकि हमारी एक पहचान बन सके, है ना, और हम एक संस्कृति से जुड़ा हुआ अपने आप को महसूस कर सके। इसी भावना के साथ इन संस्कारों को डेवलप किया गया है, इन सभी संस्कारों को डिज़ाइन किया गया है, है ना। जो हमारा आज संस्कार है, जो हम जिन संस्कृतियों को हम इम्पोर्टेंट मानते हैं, वो आज क्या है, हमारी सनातन संस्कृति है, है ना, जिसके लिए हम अपने आप को गर्व महसूस करते हैं। तो ये एक संस्कार का ही रूप है जो हमें एक कल्चरल बिलोंगिंगनेस और संस्कृति से जुड़ाव की भावना देता है। So sanskar ceremonies extend beyond the individuals and have a unifying effect on the society. और जो ये संस्कार है हमारे, ये सारे संस्कार एक हमारे सिर्फ एक व्यक्ति के तौर पर ही नहीं है, बल्कि एक समाज को एकत्रित करने के लिए भी प्रभाव डालते हैं। जैसे हम कोई अवसर होता है या आ, कोई फैमिली ओकेशंस हो गए या फिर कोई भी संस्कार होते हैं, जैसे मुंडन संस्कार हो गया, तो इन सभी फंक्शंस में हम समाज को भी बुलाते हैं, लोगों को भी बुलाते हैं और सभी लोग फिर साथ मिल करके हम सेलिब्रेट करते हैं और एक दूसरे का सपोर्ट करते हैं। तो इन संस्कारों के थ्रू हम एक सेंस ऑफ टुगेदरनेस में आपस में जो प्रेम की भावना है उसको भी बढ़ावा देते हैं, है ना। इसलिए इन सभी संस्कारों को इस प्रकार से डिज़ाइन किया गया था। So the rituals provided an opportunity for shared experience, cultural exchange and passing down traditional values from one generation to next. और ये जो अनुष्ठान है हमारे, जो रिचुअल्स हैं हमारे, ये संस्कृति के आदान प्रदान के लिए, कल्चरल एक्सचेंज के लिए और अपने जो ट्रेडिशंस है हमारे, जो हमारी परंपराएँ हैं, जो हमारे पीढ़ियों ने हमने हमें अपने पूर्वजों से जो हमें परंपराएँ मिली हैं, उसको हमें आगे अपनी पीढ़ियों को, अपनी जनरेशन को, नेक्स्ट जनरेशन को इन संस्कारों को हमें पहुंचाना है। ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बनती है। So these ceremonies also emphasized the independence of individuals within society. और ये जो संस्कार है हमारे, ये समारोह हैं, ये समाज के भीतर जो भी लोग होते हैं वो आपस में कैसे इंटरडिपेंडेंट होते हैं, है ना। जैसे कोई संस्कार हो गया तो और सभी लोग मिल कर के सेलिब्रेट करते हैं, है ना। तो इसकी वजह से आपस में निर्भरता की भावना भी होती है, इंटरडिपेंडेंस की भावना भी आती है। So they remind people of their duties toward their families, communities and the larger Rashtra. और इन सेरेमनीज़ की वजह से आ, जो हमारी फैमिलीज़ हैं उनके प्रति जो भी हमारी ड्यूटीज़ बनती हैं, जो कम्युनिटी है उसके प्रति जो हमारी ड्यूटी बनती है और राष्ट्र के प्रति जो हमारी ड्यूटीज़ बनती है, वो इन सेरेमनीज़ के थ्रू हमें रिमाइंड होता रहता है, लोगों को आ, याद दिलाया जाता रहता है, है ना। जैसे कोई बड़ा फंक्शन हो गया, आ, हिंदू धर्म में बात करें तो अखंड रामायण का पाठ है या भंडारा है, तो इसमें समाज की एक जो सेरेमनीज और रिचुअल्स हैं इनकी महत्वपूर्ण भूमिका रहती है, जिसमें संस्कारों का एक महत्वपूर्ण योगदान है। As a result, Sanskar plays a crucial role in fostering social cohesion and harmony, ensuring that the cultural heritage of ancient Indian traditions remains alive and vibrant. और संस्कार एक महत्वपूर्ण रोल, रोल इस प्रकार से प्ले करता है। और जो हमारी भारतीय संस्कृति है, भारतीय परंपराएं हैं, जो हमारी विरासत है, इसको जीवित और जीवंत बनी रहे, इसके लिए हमें अपने संस्कारों को आगे बढ़ाते रहना है। और जो समाज में एकता की भावना है, सद्भाव की भावना है, इसको हमें अपने संस्कारों के थ्रू बढ़ाते रहना है। ठीक है। Next is socio cultural milieu, यानी सामाजिक और सांस्कृतिक परिवेश। इसमें आपको दो शब्द देखने को मिल रहे होंगे, सोशियो एंड कल्चरल, यानी समाज और संस्कृति दोनों आपस में मिल करके they both go hand in hand. ठीक है, तो इसमें हम देखते हैं the socio cultural milieu in ancient Indian traditions was a dynamic interplay between state, society and culture.
यानी समाज आ, आ, समाज और संस्कृति का जो परिवेश है ये राज्य राज्य के अंदर, समाज के अंदर और कल्चर के अंदर एक गतिशील प्रक्रिया थी, एक डायनामिक इंटरप्ले था एंशिएंट इंडिया में, प्राचीन भारतीय समाज में। It refers to the social and cultural environment in which individuals and communities exist. और जो socio-cultural milieu है, ये एक जो परिवेश है, इसका मतलब किससे है? हमारी सामाजिक और सांस्कृतिक इन्वायरमेंट से है, जहाँ पे इंडिविजुअल्स यानी एक व्यक्ति और समुदाय दोनों आपस में एग्जिस्ट करते हैं, है ना। एक समाज भी होता है और उस समाज का अपना एक कल्चर भी होता है, डाइवर्सिटी भी होती है। So the state provided the framework of uh, governance and protection while society contributed to the preservation and transmission of cultural values. तो जो राज्य होता था या शासन होता था वो सुरक्षा भी प्रोवाइड करता था, प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करता था, गवर्नेंस भी प्रोवाइड करता था, जबकि जो Society होती थी वो क्या करती थी, अपने सांस्कृतिक मूल्यों का संरक्षण करती थी, यानी अपने जो कल्चरल वैल्यूज़ है उसको ट्रांसमिट करती थी, है ना। तो इस प्रकार से यहाँ पे दोनों लोगों का अहम योगदान है, जहाँ पे State एक तरफ शासन चलाता था, वहीं पे Society अपने कल्चर को प्रोटेक्ट करती थी, अपने कल्चर को परफॉर्म करती थी। So social structure, which refers to the organization of a society into different groups such as families, communities and social classes. तो सोशल स्ट्रक्चर का मतलब यानी सामाजिक संरचना का मतलब होता है जहाँ पे आ, परिवार, एक समूह और समुदाय और एक सामाजिक संगठन, ये सभी चीज़ें आपस में मिल करके एग्जिस्ट कर रही हो, एक ऑर्गेनाइजेशन हो इन सभी का। तो social structure influences individuals role, relationships and opportunities within a society. और जो सोशल स्ट्रक्चर है, जो सामाजिक संरचना है, इसके अंदर व्यक्तियों की भूमिका, रिलेशनशिप्स हो गए और जो अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं सम Society में, ये इन सभी को रिप्रेजेंट करता है। तो ये हो गया सोशल स्ट्रक्चर। वहीं पे आ, जो कल्चर है, culture in turn influenced the norms and practices of the society. जबकि जो कल्चर है, संस्कृति है, वो समाज की जो प्रथाएँ हैं, समाज के जो मानदंड हैं, जो हमारी प्रैक्टिसेस हैं, जो हमें अपने पूर्वजों से मिली हैं, जो नॉर्म्स हैं, वो रिप्रेजेंट करता है कल्चर को। So this interdependence created a cohesive socio-cultural fabric that sustained the ethical and moral foundation of ancient Indian tradition.
और ये जो हमारी पूरी प्रक्रिया है जहाँ पे सोशल सोशल स्ट्रक्चर में हमारी फैमिलीज़, कम्युनिटीज़ एंड सोसाइटीज़ शामिल होती है, एक ऑर्गेनाइजेशन होता है, और फिर कल्चर जो है हमारा वो इन्हीं सोशल स्ट्रक्चर के अंदर एग्जिस्ट करता है, और ये फिर आपस में मिल कर के फिर एक socio-cultural फैब्रिक का निर्माण करते हैं, यानी सामाजिक और सांस्कृतिक परिवेश का निर्माण करते हैं, जहाँ पे एथिकल एंड मोरल फाउंडेशंस के थ्रू हमारे एंशिएंट इंडियन ट्रेडिशन में इन सभी की भावना को कायम रखा गया है। So cultural values are shared beliefs and expectations that guide individuals' behavior and shape their attitudes and perceptions. और सांस्कृतिक मूल्य यानी कल्चरल वैल्यूज़ हम किसे बोलते हैं? जो हमारी आपस में मान्यताएं हैं, जो हमारे एग्जिस्टिंग बिलीव्स हैं, जो शेयर्ड बिलीव्स हैं और जो एक्सपेक्टेशंस हैं, अपेक्षाएं हैं, इन सभी को मिला करके जो हमारे एटीट्यूड्स एंड परसेप्शंस हैं, बिहेवियर्स हैं, इन सबको हम बोलते हैं कल्चरल वैल्यूज़, है ना। तो इस तरीके से एक socio-cultural milieu का फॉर्मेशन होता है, एक सामाजिक और सांस्कृतिक परिवेश का फॉर्मेशन होता है, जहाँ पे समाज और संस्कृति दोनों का एक महत्वपूर्ण योगदान है और ये परिवेश को बनाने में भाईचारे की भावना, धर्म और राज्य सभी महत्वपूर्ण है। तो ये था हमारे चैप्टर का लास्ट टॉपिक। आई होप आप सभी लोगों को समझ में आया होगा अच्छे से। तो आप इस स्टडी मटेरियल को डाउनलोड कर सकते हैं, आप इसको पढ़ेंगे एक बारी तो आपको सब समझ में आ जाएगा। बाकी मैंने सारी चीज़ें समझा ही दी हैं लेक्चर में। So to download this study material, the link is there in the description, as well as you can join it from, uh, you can download it from DU Ki Padhai Telegram channel. You can follow us on Instagram page, as well as you can get the link of the playlist, uh, in the description. सभी चीज़ों के लिंक आपको पीडीएफ के अंदर भी मिल जाएगी, आप पीडीएफ में भी क्लिक करके सारी चीज़ें एक्सेस कर पा रहे होंगे। ठीक है, तो यहीं पे हम वीडियो को समाप्त करते हैं। So please share your suggestions and feedback in the comment. This is the end of the video. Thank you. Have a nice day.